Good morning, ladies and gentlemen. I hope you are doing very fine. So, school बंद होने की वजह से हम लोग ऑनलाइन क्लासेस की तरफ बढ़ चुके हैं। ओके, सो ऑनलाइन क्लासेस का आज दूसरा दिन है। So let's get started. तो आज हम पढ़ने वाले हैं to this is Jody's fawn. आपके लिटरेचर इंग्लिश का चैप्टर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। This is Jody's fawn. देखिए यहाँ पे जोडी नाम है, किसका नाम है कहानी पता चलेगा बाद में। और ये लिखा है फॉन। फॉन का मतलब होता है कि डियर का बच्चा, मतलब हिरण का बच्चा, ठीक है ना। इसके बारे में कहानी है, पढ़ते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। Before you read, often instead of rushing to the doctor to treat a small cut or burn, we find quick and effective cures using things available at home. कह रहा है कि कभी-कभी क्या होता है ना कि अगर घर, घर पे अगर हम लोग हैं, अगर कुछ जल गया या कुछ कट गया तो हम लोग दौड़ के डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। क्या करते हैं हम लोग, घर पे ही कुछ हमारे पास कुछ होता है, कुछ मलहम होता है, कुछ ऑइंटमेंट होता है, हम लोग अपने आप से उसको ठीक कर लेते हैं। Can you think of some such home remedies for, जिसको हम लोग होम रेमेडीज भी बोलते हैं। तो कह रहा है कि अगर क्या हो, एक कट ऑन your नी, अगर आपके घुटने पर कोई कट लग जाए तो आप घर पे क्या करेंगे। अ बर्न ऑन your arm, अगर आपका हाथ जल जाए तो घर पे क्या करेंगे। अ बी स्टिंग, और आपको किसी मधुमक्खी ने काट लिया तो आप घर पे क्या करेंगे। In this story Jody's father has been bitten by a rattlesnake. इस कहानी में जोडी नाम का एक बच्चा रहता है, उसके पापा को एक रैटल स्नेक नाम का सांप होता है, ठीक है ना, जिसके पीछे वो घुंघरू बजता है। उसने उसको काट, उसको वो काट लेता है। He quickly kills doe and uses its heart and liver to draw out the poison. तो क्या करता है, उसके पापा ने <clears throat> जैसे ही उसको सांप ने काटा होता है तो वो क्या करता है ना, he quickly kills doe, doe मतलब होता है हिरण, हिरण को उसने हिरण को मार देता है एंड उसका हार्ट एंड लीवर यूज करता है किसके लिए, to draw out the poison. सांप का जहर निकालने के लिए ये हिरण का हार्ट और लीवर निकाल के उसका यूज करता है। Jody wonders what will happen to the little fawn left without a mother. अब क्या होता है, इसके पा, इसके पापा को सांप काट लिया है, इसके पापा ने हिरण, इसके पापा ने हिरण को मार दिया है और हिरण का, अ, लीवर और हार्ट निकाल के अपना जो सांप का काटा हुआ था वो ठीक कर लिया है। लेकिन जो छोटा बच्चा है जोडी, वो सोचता है इसकी माँ तो मर गई, लेकिन इसका जो बच्चा है, जो, जो फोन है, उसका क्या होगा। तो उसके बारे में ये कहानी है। <clears throat> सो हम लोग स्टार्ट करते हैं। Okay, one second, done. So Jody allowed his thought to drift back to the fawn. He could not keep it out of his mind. अब जो क्या है ना कि ये सब हो गया है, उसके पापा को सांप ने काट दिया है, पापा ने उसके हिरन को मार दिया है, और अब जो अब जॉडी के दिमाग में ना क्या चल रहा है, वो जो छोटा बच्चा है, जो छोटा हिरन का बच्चा है, उसको उसके बारे में चल रहा है कि उसका क्या होगा, वो बेचारा कहाँ जाएगा, बिना अपनी मम्मी के क्या करेगा। He had held it in his dreams, in his arms. He slipped from the table and went to his father's bedside. उसके दिमाग में वो चल रहा होता है कि उस हिरन के बच्चे का क्या होगा, तो वो धीरे से अपने पापा के पास जाता है। पेनी ले एट रेस्ट, ठीक है, पेनी उसके पापा का नाम है, पेनी जो है आराम से लेटे हुए होते हैं। His eyes were open and clear but the pupils were still dark and dilated. तो क्या होता है, उसके पापा को सांप ने काटा होता है तो आराम से लेटे होते हैं, उसकी आंखें तो साफ होती है लेकिन उसका जो प्यूपिल्स होता है ना, जो ब्लैक कलर का होता है आंख के अंदर, वो थोड़ा सा डार्क होता है और डायलेटेड होता है, ठीक है, थोड़ा सा कमज़ोर हो जाता है। क्यों? क्योंकि अभी भी उनके अंदर थोड़ा सा जहर बचा है। <clears throat> Jody said, how are you feeling pa? Jody अपने पापा से पूछता है, पापा अब कैसे हैं आप? Just fine son, old death has gone thieving elsewhere but wasn't it a close shave. कहता है, तो उसके पापा ने कहते हैं कि <clears throat> कि जो मैं, मैं सही हूँ बेटा, कि मौत मुझे मार नहीं सकी है, मौत अब दूसरी जगह चली गई है। But was in it a close shave, लेकिन कहता है कि मैं तो मरते मरते, क्लोज शेप का मतलब होता है कि मरते मरते अब मैं बचा, बहुत नज़दीक आके मेरे पास मौत बहुत नज़दीक आई थी और वापस चली गई, यानी कि मैं मरते मरते बच गया हूँ। I agree. तो उसके जो बेटा होता है बोलता है कि हाँ पापा मैं इसे सहमत हूँ। Penny said, I am proud of you boy, the way you kept your head and did what was needed. <clears throat> तो पेनी बोलते हैं कि मुझे आप पे बहुत प्राउड है बेटा, क्योंकि आपने मेरा बहुत ही अच्छे से ख्याल रखा है, जो भी आप, आपको करना चाहिए था आपने किया है मेरे मुसीबत के समय पे। Pa, yes son, do you recollect the doe and the fawn? ठीक है, तो <clears throat> इसके जो बच्चा होता है, क्योंकि अब उसके दिमाग में क्या चल रहा होता है उसके पापा के बारे में और उस हिरन के बच्चे के बारे में, तो पूछता है पापा क्या आपको वो अपना वो फ़ोन याद आ रहा है क्या, वो कहीं कहाँ पे है क्या, उसका डो आ रहा है ना, डो मतलब कि उसका जो मेल होता है हिरण, और फ़ोन मतलब उसका बच्चा, क्या वो याद आ रहा है कि कहाँ पे आपने देखा है? I can never forget them, the poor doe saved me that certain. Pa, the fawn may be out there yet, it might be hungry and very scared. तो इन दोनों में बात चल, चल रहा होता है। <clears throat> तो पापा बोलते हैं कि मुझे, अ, उस डो पे बहुत ही तरस आ रहा है क्योंकि उसने मेरी जान बचाई है।
तो बच्चा पूछता है कि अच्छा ठीक है, उसका जो फ़ोन है, उसका जो छोटा बच्चा है वो इधर ही कहीं होगा, वो माइट बी हंग्री, वो शायद भूखा भी हो सकता है, वो डरा हुआ भी होगा। आई सपोज सो, पापा बोलते हैं हो सकता है। पापा I am big boy now and don't need to drink milk, why don't I go and see if I find a fawn. तो जो जॉडी बोलता है पापा अब मैं बड़ा बच्चा हो गया हूँ, दूध, दूध पीता बच्चा नहीं रह गया, तो क्यों ना मैं बाहर जाऊँ और उस हिरण के बच्चों को मैं ढूंढ के लेके आऊँ। एंड ब्रिंग इट हियर. पापा बोलते हैं अच्छा यहाँ लेके आना चाहते हो, एंड रेज इट, कहता है हाँ मैं यहाँ मैं लेके आऊँगा और उसको मैं यहाँ पे लालन पोषण करूँगा, उसमें बड़ा करूँगा। Penny lay quiet staring at the ceiling. Penny चुप हो जाता है और उस सीलिंग की तरफ ऊपर देखने लगता है। Boy you have got me hemmed in. <clears throat> तो पापा बोलते हैं कि तुमने मुझे ऐसे सिचुएशन में खड़ा कर दिया है कि हेम्ड इन का मतलब होता है कि डायलेमा, कि हाँ भी नहीं बोल सकते ना भी नहीं बोल सकते। It won't take much to raise it pa, it will soon start eating leaves and acorns. तो जो बच्चा होता है वो उनको परसुएट कर रहा होता है कि पापा इसमें इसको पालने में ज़्यादा कुछ लगेगा नहीं, थोड़ा बहुत दूध पिलाना होगा, बाद में फिर अपने आप से ही वो पत्ते वगैरह और बाकी वगैरह बाद में नट्स खाने अपने आप से शुरू कर देगा, हमको ज़्यादा परेशानी का सामना नहीं करना होगा। You are smarter than boys of your age. तो पापा बोलते हैं कि तुम बहुत स्मार्ट हो बाकी अपने एज के कंपेरिजन में बच्चे के। We took its mother and it wasn't to blame. तो जो जॉडी बोलता है कि हमने उसकी माँ को मार दिया है और ये हमारा फ़र्ज बनता है कि हम उसके बच्चों को संभालें। Surely it seems ungrateful to leave it to starve, so I can't say no to you. I never thought I, I would live to see another day. पापा बोलते हैं कि नहीं सही है, तुम्हारा कहना भी सही है, हम उसको भूखा नहीं छोड़ सकते हैं, मैं तुमको और मैं तुमको ना भी नहीं बोल सकता हूँ, ठीक है, अगर उसकी माँ नहीं होती तो शायद मैं मर जाता, ठीक है, तो, तो तुमको जैसा सही लगे तुम करो। <clears throat> Can I ride back with Mill Will and see whether and find it. तो जो जॉडी होता है, जो छोटा बच्चा होता है, अपने पापा से पूछता है क्या मैं मिल विल के साथ, एक नया कैरेक्टर इसमें, मिल विल के साथ जा सकता हूँ और देख सकता हूँ कि कहाँ पे है बच्चा वो। टेल योर माँ I said you can go. तो उसके पापा बोलते हैं ठीक है, मेरी तरफ से हाँ है, तुम जाओ अपनी अपनी माँ से बात करो, अगर वो बोलती हैं तो तुम चले जाना। He sidled back to the table and sat down. His mother was pouring coffee for everyone. उसकी माँ तब तक आ जाती है और वो चुपचाप टेबल पर बैठ जाता है। उसकी माँ सबके लिए कॉफ़ी बनाती है। He said, Ma, Pa says I can go bring back the fawn. तो वो बोलता है जॉडी, मम्मी पापा ने मुझे बोला है कि जाओ बाहर और उस छोटे से हिरन के बच्चे को घर लेके आओ। She held the coffee pot in mid air. और उसकी माँ कॉफ़ी गिराते गिराते रुक जाती है। What fawn? उससे कौन सा हिरन का बच्चा? The fawn belonging to the doe we killed. We used the doe's liver to draw out the poison and save Pa. तो जो फ़ोन, तो उसकी माँ पूछते कौन सा फ़ोन, कौन सा हिरन का बच्चा? तो बच्चा बोलता है कि अरे वही बच्चा जिसकी माँ को हमने मार दिया है, जिसके, जिसका लीवर पापा ने यूज़ किया है और पापा का जान बचाया है। सी गैस्प्स, वो थोड़ा सा सांस लेते कुछ नहीं बोलती है। Well for pity sakes Pa says it would be ungrateful to leave it to starve. तो बच्चा बोलता है, बच्चा अपने माँ को बोलने का मौका नहीं देता है, बोलता है कि, कि पा ने बोला है, पापा ने बोला है कि ये बहुत ही अच्छा नहीं होगा कि हम उसके माँ को भी मार दिए और उसके बच्चे को भी हम अकेले जंगल में छोड़ दिए। तो मोरालिटी क्या कहता है ना कि अगर आपने उसका यूज़ किया तो उसको घर पे लेके आइए, उसका लालन पोषण कीजिए, उसको दूध पिलाइए, उसको बड़ा कीजिए। Doc Wilson said that's right ma'am, nothing in the world comes quite free, the boy's right and his dad is right. इसमें डॉक्टर रहते हैं विल्सन, वो बोलते हैं कि बिल्कुल सही बात है, जो बच्चा बोल रहा है एकदम सही बात बोल रहा है कि इस दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं आता है। The boy's right and his dad is right, उसकी बाप भी सही बोल रहा है और बच्चा भी सही बोल रहा है। Millville said he can ride back with me, I will help him find it. और मिलविल बोलते हैं क्या कि वो मेरे साथ जा सकता है और मैं उसको क्या करूँगा, हेल्प करूँगा उस हिरन के बच्चों को ढूँढने में, ठीक है। Millville said he can ride back, she sat down the pot helplessly. और उसकी माँ डर जाती है क्योंकि घना जंगल होता है और माँ तो माँ होती है, माँ तो हमेशा बच्चे के लिए केयरफुल रहेगी। Well if you, if you will give it to your milk and we have got nothing else to feed it. तो बच्चा बोलता है कि मम्मी देखो ज़्यादा परेशान नहीं होना है, बस उसको दूध की ज़रूरत है, जो तुम दूध से कॉफ़ी बना रहे हो बस इतना ही दूध चाहिए, इतने में वो बड़ा हो जाएगा। Millville said come on boy we have got to get riding. तो मिलविल बोलते हैं कि चलो बेटा अब चलते हैं हम लोग और ढूंढते हैं उसको। Ma Baxter asked anxiously you will not be gone long. तो उसकी जो माँ होती है बैक्स्टर बोलती है कि अच्छा तुम ज़्यादा दूर मत जाना, ठीक है, बस नज़दीक जाना, ढूंढना, नहीं मिले फिर वापस चले आना। Jody said I will back before dinner for sure. तो जॉडी बोलता है कि ठीक है माँ तुम परेशान ना हो, मैं डिनर से पहले आ जाऊँगा, फॉर श्योर पक्का है। Millville mounted his horse and pull Jody up behind him. Millville अपने घोड़े को सही करता है और आगे बढ़ जाता है उसको बिठा के जॉडी को। He said to Millville, और जो जॉडी अपने मिलविल को बोलता है do you think the fawn still there, will you help me find him. तो जॉडी मिलविल से बोलता है कि क्या तुम मेरा मदद कर सक-, कर सकते हो उसको ढूँढने में, मेरे ख्याल से वो इधर ही कहीं होना चाहिए। We will find him, he is alive, how you know it's he. तो <clears throat> हम्म, हम्म, तो जो मिलविल बोलते हैं, बोलते हैं कि कोई बात नहीं, मैं तुम्हारा मदद करूँगा उसको ढूँढने में, अगर वो जिंदा रहेगा तो। तो तुमको कैसे पता कि वो ही है कि शी है। The spots were all in line on a doe fawn passes the spots are every which way. तो <clears throat> तो बच्चा बोलता है कि नहीं वो ही है, क्योंकि जो स्पॉट्स है ना, आपने देखा होगा हिरन के स्किन पे, आउटर स्किन पे स्पॉट्स होते हैं, वो ब्लैक ब्लैक कलर के स्पॉट्स होते हैं ना। तो बताने लगे कि पा-, कि पापा बताते हैं कि स्पॉट्स अगर एक ही डायरेक्शन में है, ठीक है ना, मतलब और सारे डायरेक्शन में है स्पॉट्स है, तो वो फिर ही होता है, डॉफोन होता है, ठीक है। चलिए फर्स्ट पार्ट तो ये खत्म हो गया। फर्स्ट पार्ट हमने क्या सीखा कि पापा को सांप काटता है, पापा अपने होम रेमेडी के लिए एक हिरन को मारते हैं, उसका लीवर और हार्ट यूज़ करते हैं ताकि वो खुद बच सके, उनसे, उससे हार्ट से और लीवर से वो खुद अपना होम रेमेडी बना के अपना जहर निकाल देते हैं। बाद में उसका जो बच्चा होता है जोडी, वो सोचता है उस हिरन के बच्चे के बारे में क्योंकि उसकी माँ को तो हमने मार दिया, फिर उसका बच्चे को क्या होगा। तो पापा को तैयार करता है, मम्मी को तैयार करता है और घोड़े पे बैठ के जंगल में निकल जाता है ढूंढने, ठीक है। अब आता है second part. Jody gave him himself over to thoughts of the fawn. They passed the abandoned clearing, ठीक है। और जोडी अपने आप में दिमाग में उसकी वही बात चल रहा होता है कि कहाँ होगा, कैसे होगा, जिंदा होगा कि मर गया होगा, ठीक है। दे पास द अबेंडन क्लियरिंग, ठीक है ना, और जहाँ तक उनको जाना था उनसे वो लोग आगे पहुँच गए। He said cut to the north Millville, it was up here that Pa got bitten by the snake and kill the doe and I saw the fawn. तो he said मतलब कि बच्चा बोलता है कि आप नॉर्थ की तरफ चलो, कि ये उधर ही पापा को सांप ने काटा था और पापा ने वहीं पे उस दो को मारा था और मैंने भी यहाँ पे फ़ोन को देखा था, आप नॉर्थ की तरफ चलो। Suddenly the Jody was unwilling to have Millville with him if the fawn was dead or could not be found if he could not have the disappointment seen, and if the fawn was there, the meeting would be so lovely and so secret that he could not endure to share it. तो धीरे धीरे फिर उसके मन में, अब बच्चा है, बच्चे के मन में बहुत सारी बातें आती है, तो बच्चे के मन में ये आने लगा कि अगर बाय द वे मुझे अगर वो मिल जाता है, ठीक है, अगर उसका बच्चा मुझे मिल जाता है तो कितना वो, वो जो मोमेंट होगा ना, उसका मिलना, मुझे पकड़ना इतना प्यारा होगा, इतना अच्छा लगेगा कि उसको मैं अकेले ही मिल ढूंढना चाहता हूँ। तो उसके मन में ये आने लगा कि शायद अगर मैं मिल विल को यहाँ से भगा दूँ तो मैं अकेले ढूंढ लूँ, ठीक है। चलिए, हम्म, it's not far now but the scrub is very thick for a horse, I can make it in foot. तो बहाना मारता है क्या मिलविल से कि अब हो गया, हो गया, अब बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ये जो स्क्रब है ना, जो झाड़ी है, बहुत मोटा भी नहीं, बहुत मोटा है कि घोड़े उसे पार नहीं कर पाएंगे, मैं पैदल चला जाऊंगा। But I am afraid to leave you boy, suppose you got lost और got bitten by snake too.
तो मिल विल बोलते हैं नहीं बेटा मुझे तो डर लग रहा है कि मैं तुमको छोड़ दूँ और तुमको भी अगर कहीं सांप काट दे या फिर तुम रास्ता गुम हो जाओ तो I will take care. It might take me long time to find the fawn if he is wander, leave me off right here. तो बच्चा बोलता है कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, मैं अपने आप को संभाल लूँगा, शायद मुझे बहुत समय लग, लग सकता है, आप एक काम कीजिए, आप घर चले जाइए। All right but you take it easy now, you know north here and east. तो मिल बोलते हैं कि ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन आराम से करना, ठीक है, ज़्यादा परेशान मत होना, तुमको तो पता है ना कि नॉर्थ किधर है ईस्ट किधर है। There and there that the tall pine makes a bearing, so long. तो बोलता है कि नहीं नहीं मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ये नॉर्थ है और ये ईस्ट है, मुझे सब कुछ पता है, आप घर जाओ, मैं अकेले इसको ढूंढ लूँगा। So long, so long Mill Will, I am obliged. कहता है ठीक है चलिए बाय बाय, मैं इसको ढूंढ के घर पे आता हूँ, आप घर पे जाइए। He waited for the sound of the hoofs to end then cut to the right. तो हूप्स होता है ना घोड़े का जो पैर होता है, तो उसने वेट किया कि मिल विल जब चले जाते हैं तब मैं उस हिरन के बच्चों को ढूंढूँगा और उस समय अकेले पकड़ूँगा, वो मोमेंट मुझे अकेले चाहिए, मुझे बहुत मजा आएगा। द स्क्रब वॉज स्टिल, ठीक है ना, जो स्क्रब था वहीं खड़ा था चुपचाप, स्क्रब जो झाड़ियाँ थी वहीं पे। Only his own crackling of twigs sounded across the silence, और वहाँ पे पूरा साइलेंस था चूँकि रात भी हो गया था। तो जो ट्विग्स थी ना, ट्विग्स मतलब होता है टहनी, तो जब वो बच्चा चल रहा था तो टहनियाँ टूट रही थी, तो उसी का आवाज़ जो गूंज रहा था बार बार। He wondered for an instant if he had mistaken his direction. वो कभी कभी ये भी सोच रहा था कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं अपना डायरेक्शन गुम हो गया हूँ, भूल गया हूँ, ठीक है। Then buzzard rose in front of him and flapped into the air. He came into the clearing under the oaks. तब तक कि बजर्ड आ गया। बजर्ड क्या होता है, देखिए यहाँ पे दिया है, यहाँ दिया बजर्ड, आपको दिखाते हैं, एक मिनट रुकिए, ये रहा buzzard. A large bird like the vulture that eats the flesh of dead of animals, ठीक है। बजर्ड एक एनिमल होता है, किसकी तरह, गिद्ध की तरह, जो कि मरे हुए जानवर को खाता है। तो मेरे ख्याल से क्या हुआ, वो किस लिए वहाँ पे आया था, क्योंकि जो उसकी माँ को मारा गया था ना, तो उसका लाश वहाँ पे था, तो उसको खाने के लिए वहाँ पे बैठा था। He came into the clearing under the oaks. Buzzard sat in the circle around the carcass of the doe. Buzzard कहाँ बैठा था, जो कारकास था, मतलब कि जो डेड बॉडी किसका, डो का डेड बॉडी के पास बैठा था, उसको खा रहा था। They turned their heads on their long scrawny necks and hissed at him. और जब इसने बच्चे को देखा तो गुस्से से सब चिल्लाना शुरू कर दिए। He threw his bow at them and they flew into an adjacent tree. <clears throat> तो क्या हुआ, तो जब वहाँ पे बच्चा पहुँचा ना तो उसको कुछ चला के मारा और वहाँ पे उड़ के वो बगल वाले ट्री पे बैठ गए। इसलिए बैठ गए कि बच्चा जब जाएगा तो फिर से हम खाना शुरू करेंगे। The sand showed large cat prints but the big cat kill fresh and they had left to the door to the carrion birds. ठीक है ना। तो वहाँ पे क्या दिखा रहा था कि वो जो उसका लाश था ना, वहाँ पे कुछ बिल्ली आई थी वो खा रही थी, और वहाँ पे जो क्या बोलते हैं, जो ये जब एनिमल था ना बजर्ड, वहाँ पे बैठ के उसको खा रहा था। He parted the grass at the place where he had seen the fawn, और उसने ग्लास, उसने ग्रास को, झाड़ियों को अलग किया जहाँ पे उसने फ़ोन को देखा था। It did not seem impossible that it was only yesterday, और एक उसको लग रहा था कि यार कल की बात है तो आज मुझे मिल जाना चाहिए। The fawn was not there, लेकिन फ़ोन वहाँ पे नहीं था। ही सर्कल द क्लियरिंग, उसने जो उस जगह को साफ किया, पूरा सर्कल में साफ किया। There was no sound no sign, ना वहाँ पे कोई साउंड था ना ही कोई साउंड था। The buzzards clack their wings, अब बजर्ड इम्पेशेंट थे ताकि वो जल्दी आके खाना खाए। Impatient to return to their business, return to the spot where the fawn had emerged and dropped on all all fours, ठीक है, Studying the sand for small hoof prints, the night's rain had washed away all tracks except those of cats and buzzard. ठीक है, और जो छोटा बच्चा था वो पंजे का निशान ढूंढ रहा था हिरण के बच्चे का, ताकि अगर पंजे का निशान मिल जाता तो उसके पीछे पीछे वहाँ पे चले जाता और उसको ढूंढता। लेकिन जो रात में जो बारिश हुई थी ना, उसके वजह से सारा का सारा क्या होता, सारा पंजा वहाँ पे मिट गया था, केवल कैट्स का और उस वल्चर गिद्ध का निशान बन के रह बचा था। ठीक है, तो हमको समझ में आया है कि अभी हमने फर्स्ट और सेकंड पार्ट ख़त्म किया है। तो बेसिकली ये कहानी किसकी है, <clears throat> मैं फिर से रिवाइज करा देता हूँ कि एक पापा होते हैं, ठीक है, उसको उनको सांप ने काटा होता है और सांप से बचने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए उन्होंने एक हिरण को मार देते हैं, हिरण का हार्ट और लीवर यूज़ कर, करते हैं और अपना जहर तो निकाल देते हैं। लेकिन उसका जो बच्चा होता है जोडी, वो सोचता है उसके बच्चे के बारे में, हिरण के बच्चे के बारे में, और उसको ढूँढने के लिए अपने पापा को मम्मी को तैयार करके जंगल में निकल जाता है। और वो उसी जगह पे पहुँच जाता है जहाँ पे पापा को सांप ने काटा था। वहाँ पे जाके देखता है कि कुछ गिद्ध, गिद्ध जो हैं वो हिरण के लाश के आसपास बैठे हैं और खा रहे हैं। और, और वो बच्चा वहाँ पे ढूँढने लगता है पैर के निशान, ताकि मुझे उस हिरण के बच्चे का पता लग जाए। लेकिन पंजे के निशान मिट जाते हैं क्योंकि रात में बहुत ज़ोर से बारिश हुई थी। क्लियर है? इतना तक हमने पढ़ लिया है, बाकी का पढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लासेस में। Till then bye bye, take. अच्छा, इसमें होमवर्क क्या है आपका, जो भी इसको पहले लाइन बाय लाइन पढ़ना है, अपने तरीके से पढ़ना है, जो भी नए वर्ड्स आए हैं ना इसको नोट डाउन करना है। क्लियर है ना? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye, take care.